हे दोस्तों, welcome back to our YouTube channel Trading Action. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक्सिस बैंक के स्टॉक के बारे में। ये जो आप चार्ट देख रहे हो, मैंने यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा दिया है। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक्सिस बैंक में बाइंग अपॉर्चुनिटी क्या है, कहाँ पे हमें बाय करना है, स्टॉप लॉस कहाँ लगाना है और हमारा टारगेट हमको कहाँ पे सेट करना है। उसके बाद में हम बात करेंगे इसका ओवरव्यू, फोरकास्ट और एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बात बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अभी जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो सेवन फिफ्टी से लेकर सेवन सिक्सटी का बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल हुआ करता था। तो हमें यहाँ पे उनतीस अगस्त उनतीस अक्टूबर सॉरी फ्रेंड्स उनतीस अक्टूबर को इसमें फाइनली ब्रेकडाउन देखने को मिला, तो इसके चलते हमें शार्प सेलिंग देखने को मिल चुकी थी। अब सिक्स फिफ्टी का लो लगाने के बाद में हमें इसमें एक डब्ल्यू पैटर्न बनता हुआ दिखाई दे चुका है तो और उसका भी टारगेट भी अचीव हो चुका है। अभी फाइनली जब भी सपोर्ट लेवल ब्रेक होते हैं वो जो है रेजिस्टेंस का काम करते हैं। अभी यहाँ पे सपोर्ट लेवल जो है यहाँ पे ब्रेक हो चुका था, तो यहाँ पे वो रेजिस्टेंस का काम कर रहा था। फाइनली हमें जो है सत्ताईस जनवरी मतलब कि सत्ताईस जनवरी को इसमें ब्रेकआउट देखने को मिल चुका है पावर कैंडल के साथ में, तो इसके चलते ये बाइंग साइड हमें मूवमेंट कंटिन्यू देखने को मिल सकती है। अगर आप स्टॉक को जो है यहाँ से इस लेवल से बाय करते हो तो अपना स्टॉप लॉस जो है सेवन फोर्टी फाइव का सेट करके इसमें बाइंग साइड प्लान कर सकते हैं। हमारे फर्स्ट टारगेट की बात करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो एट ट्वेंटी का फर्स्ट टारगेट इसमें सेट कर सकते हो और सेकंड टारगेट की बात करेंगे तो इसमें एट फिफ्टी का सेकंड टारगेट इसमें सेट कर सकते हो। तो इसके चलते आने वाले कुछ ही दिनों में हमें इसमें अच्छे टारगेट अचीव होते हुए दिखाई दे सकते हैं। चलिए अब हम चलते हैं एन एस ई वेबसाइट पर और वहां से चेक करते हैं इसमें सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी पोजीशन क्या ली जा रही है। अब हम आ चुके हैं एन एस ई वेबसाइट पर। यहाँ पे सर्च बॉक्स में कंपनी का नाम सर्च करने के बाद आपको नीचे की साइड कंपनी का नाम शो करेगा और उसके नीचे इसकी करंट प्राइस भी शो करेगी। स्क्रॉल करके नीचे आना है, यहाँ पे आप देख सकते हो सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी पोजीशन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद टोटल क्वांटिटी जो ट्रेड हो चुकी है इसमें वन करोड़ नाइन लाख इसमें टोटल क्वांटिटी ट्रेड हो चुकी है और फिफ्टी एट लाख इसमें डिलीवरी ली जा चुकी है। और परसेंटेज में बात करेंगे तो फिफ्टी थ्री परसेंट इसमें डिलीवरी ली जा चुकी है, जो कि हम ठीक ठाक डिलीवरी कंसिडर कर सकते हैं। अबाउट सिक्सटी परसेंट अगर डिलीवरी होती तो बहुत ही अच्छी डिलीवरी हम वहां से कंसिडर कर सकते थे। तो चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं इसकी टिकर टेप वेबसाइट पर और चेक करते हैं इसका फोरकास्ट एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की और ओवरव्यू। दोस्तों जब भी आप कोई भी स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको इतनी सारी डिटेल्स चेक करके ही उसमें इन्वेस्ट करना है। बात करते हैं इंट्रिंसिक वैल्यू की, तो आप यहाँ पे देख सकते हो current price is less than the intrinsic value, जो कि हमारे लिए पॉजिटिव पॉइंट है। रिटर्न वर्सेस एफ डी रेट की बात करेंगे तो बैंक एफ डी रेट से भी कम रिटर्न हमें इसमें जनरेट होते हुए दिखाई देते हैं। डिविडेंड रिटर्न की बात करेंगे तो उतना अट्रैक्टिव डिविडेंड नहीं है friends. Entry point, good time to consider, stock is not in overbought zone, मतलब आप यहाँ से एंट्री कर सकते हो, यहाँ से बाय कर सकते हो। सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट होता है नो रेड फ्लैग शो कर रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में आपको इन्वेस्ट करना है तो आपको नो रेड फ्लैग देख के ही उसमें इन्वेस्ट करना है। तो चलिए अब हम चेक करते हैं इसका financial trend. Last four year का डेटा हमारे सामने क्या शो कर रहा है। दो हज़ार अठारह से लेकर दो हज़ार इक्कीस तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा शो कर रहा है। यहाँ पे आप कंपनी की ग्रोथ की बात करेंगे तो, बैंक की ग्रोथ की बात करेंगे तो बहुत ही बढ़िया ग्रोथ हमको यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो इसके चलते हमारे ऊपर के साइड के अचीव टारगेट जो है अचीव होते हुए दिखाई दे सकते हैं। अब बात करते हैं फोरकास्ट की, एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। तो यहाँ पे आप देख सकते हो छियालीस एनालिस्ट जो है हमें सत्तासी परसेंट बाइंग की सलाह दे रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छी सलाह हम यहाँ से कंसिडर कर सकते हैं। दोस्तों आ, मैंने अपने टेलीग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप अगर सब्सक्राइब नहीं किए हो तो उसको लिंक से वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए। ऐसे ही मैं बहुत से वीडियोस अपने चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ, अगर आप उन वीडियोज़ को भी नहीं देखे हो तो उन वीडियोज़ को भी ज़रूर देखें। दोस्तों ये जो वीडियो है एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में इन्वेस्ट करें तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही इन्वेस्ट करें। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में एंड तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।